एक औरत को आखिर, क्या चाहिए होता है? एक बार जरूर पढ़े ये छोटी सी कहानी, राजा हर्शवर्धन युद्ध में हार गए. हथकडियों में जीते हुए पडोसी राजा के सम्मुख पेश किये गए, पडोसी देश का राजा अपनी जीत से प्रसन्न था और उसने हर्शवर्धन के सम्मुख एक प्रस्ताव रखा. यदि तुम एक प्रशन का जवाब हमें लाकर दे दोगे, तो हम तुम्हारा राज्य लोटा देंगे अन्यथा उम्रकैद के लिए तयार रहें. प्रशन है एक स्त्री को सच्मुच क्या चाहिए होता है, इसके लिए तुम्हारे पास एक महीने का समय है, हर्शवर्धन ने यह प्रस्ताव स्विकार कर लिया. वे जगह जगह जाकर विदुशियों, विद्वानों और तमाम घरेलू स्त्रियों से लेकर नृत्यांगनाओं, वेश्याओं, दासियों और रानियों साध्वी सबसे मिले और जानना चाहा कि एक स्त्री को सच्मुच क्या चाहिए होता है, किसीने सोना, किसीने चादी, किस किसी ने बेटाप्ति पिता और परिवार तो किसी ने राजपाट और सन्यास की बातें की मगर हर्शवर्धन को संतोष न हुआ। महीना बीतने को आया और हर्शवर्धन को कोई संतोष जनक जवाब नहीं मिला। किसी ने सुझाया की दूर देश में एक जादूगर्णी रहती है, उसके पास हर चीज का जवाब होता है, शायद उसके पास इस प्रशन का भी जवाब हो हर्शवर्धन अपने मित्र सिधराज के साथ जादूगर्णी के पास गए और अपना प्रशन दोहराया। जादूगर्णी ने हर्शवर्धन के मित्र की ओर देखते हुए कहा मैं आपको सही उत्तर बताऊंगी परंतु इसके एवज में आपके मित्र को मुझसे शादी करनी होगी जादूगर्णी बुढिया तो थी ही बेहत बदसूरत थी, उसके बदबूदार पोपले मुह से ए अपने मित्र के जीवन की खाते, जादूगर्णी से विवाह को तयार हो गया, तब जादूगर्णी ने उत्तर बताया, स्त्रिया स्वय निर्णय लेने में आत्म निर्भर बनना चाहती हैं यह उत्तर हर्शवर्धन को कुछ जमापडोसी राज्य के राजाने भी इसे स्व चुंकि तुम्हारा हृदय पवित्र है, और अपने मित्र के लिए तुमने कुर्बानी दी है, आत्मे 24 घंटों में 12 घंटे तो रूपसी के रूप में रहूंगी, और बाकी के 12 घंटे अपने सही रूप में बताओ तुम्हें क्या पसंद है, सिध्धराज ने कहा प्रिये यह निर्णय तुम्हें ही करना है, मैंने तुम्हें पत्नी के रूप में स्विकार किया है, और तुम्हारा हर रूप मुझे पसंद है, जादुगर्नी यह सुनते ही रूपसी बन गई, उसने कहा, चुंकि तुमने निर्णय मुझ पर छोड़ दिया है, तो मैं अब हमेशा इसी रूप में रहूंगी दरसल मेरा असली रूप ही यही है, बदसूरत बुढिया का रूप तो मैंने अपने आसपास से दुनिया के कुटिल लोगों को दूर करने के लिए धरा हुआ था, अर्थात सामाजिक व्यवस्था ने औरत को परतंत्र बना दिया है, पर मानसिक रूप से कोई भी महिला परतंत्र नहीं है, इसी लिए जो लोग पतनी को घर की मालकिन बना देते हैं, वे अकसर सुखी देखे जाते हैं, आप उसे मालकिन भले ही न बनाए पर उसकी जिन्दगी के एक हिस्से को मुक्त कर दें, उसे उस हिस्से से जुड़े निर्ने स्वय पर उसे जिन्लीनी दें